omshanti. 19 दिसंबर के ईश्वर वरदान में आपका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि एक ही स्मृति के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, अपनी एक रस स्थिति बना सकते हैं। कैसे पता करते हैं और उसका फायदा क्या है वो भी पता करते हैं। परमात्मा कहते हैं कि एक की स्मृति द्वारा, परमात्मा की स्मृति द्वारा एक रस स्थिति बनाने वाले उच्च पद के अधिकारी भव। एक रस स्थिति बनाने के लिए सदा एक की स्मृति में स्थित रहो। हम दुनियावी बातों की स्मृति, लोगों की स्मृति, व्यक्तियों, वस्तुओं की स्मृति, पोस्ट पोजीशन की स्मृति, प्रॉब्लम्स की स्मृति, क्या फ़ायदा हुआ उसकी स्मृति, उनमें अगर रहेंगे तो हम उनसे रस निकालेंगे। लेकिन परमात्मा से रस निकालना अलग बात है और दुनियावी चीज़ों से रस निकालना अलग बात है। अगर एक के बजाय दूसरा कोई भी याद आया तो एक रस के बजाय बहुरस स्थिति हो जाएगी। बहुरस मतलब बहुत सारी बातें इससे रस निकाल रहे हैं, है ना। उसमें फिर उतार चढ़ाव की बातें आती हैं, ईगो की बातें आती हैं, मैं ठीक कि वो ठीक, मैं राइट कि वो राइट, मैंने जो कहा वो किया। ये बातें तब आती है जब हम लोगों को याद करना शुरू करते हैं। परमात्मा कहते हैं फुल स्टॉप लगाओ, प्रैक्टिस करो, जब भी बात याद आती है, लोग याद आते हैं, वहाँ से बुद्धि हटाओ, मुझे याद करो। जिस समय और कोई रस आकर्षित करता है उसी समय यदि आपका अंतिम समय आ जाए तो ऊंच पद नहीं मिल सकता। सोचो जरा, अगर अंतिम समय शरीर छोड़ने का समय आ जाए और हम किसी के बारे में व्यर्थ बातें कर रहे हैं और हार्ट अटैक आ जाए तो कैसा जन्म मिलेगा अगला। इसलिए हर सेकंड अटेंशन रखो। ये मत सोचो कि बहुत जीना है, बहुत टाइम है, अभी तो कुछ भी नहीं है। सदैव एक का पाठ पक्का करो। एक का पाठ मतलब एक बाप, एक बाप एक ही संगम का समय है और एक रस स्थिति में रहना है तो उच्च पद का अधिकार मिल जाएगा। सदा ही एक, एक बाप एक ही संगम का समय है। यही समय है जो हमें बार बार कल के अंत में हमें ये टाइम मिलता है परमात्मा को जानने का, पहचानने का और उनसे अपने अंदर चाबी भरने का, मतलब चाबी मतलब शक्ति, ज्ञान से और बाबा की याद से। और एक रस स्थिति में रहना है हमें, है ना, एक के रस में रहना है, दुनिया के रस में नहीं रहना है। तो ये तभी पॉसिबल है जब हम हर दिन मुरली पढ़ते हैं, हर दिन हम वरदान पढ़ते हैं, समझते हैं, उनका मनन चिंतन करते हैं। यानी कि मुरली पढ़ लिया, सुन लिया, हाँ हो गया, उनकी बातों को याद करना। omshanti इसके साथ।